हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। मैंने आपको पिछली क्लास में सिखाया था tally Prime में वाउचर के अंदर जितने भी वाउचर्स होते हैं, जैसे payment voucher, receipt voucher, purchase voucher, sales voucher, general voucher और काउंटर वाउचर, इन सभी वाउचर का यूज tally Prime में कैसे करते हैं। और देखिए फ्रेंड्स, tally Prime के अंदर इस वाउचर के अंदर जो भी हमने एंट्री सीखा था वो हमने सीखा था एज ए वाउचर मोड में। एज ए वाउचर मोड क्या होता है friends? As a voucher mode में सिर्फ अमाउंट की एंट्री होती है, जैसे कितने का परचेज किया गया, कितने का सेल किया गया, कितना पैसा कंपनी में रिसीव हुआ है या कितना पैसा कंपनी से पे किया गया है। तो देखिए फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं tally Prime में इन्वेंट्री मास्टर के अंदर stock group, stock item, stock category, unit और Location, ये सभी कैसे क्रिएट करते हैं और क्रिएट करने के बाद वाउचर के अंदर एज ए इनवॉइस मोड में एंट्री कैसे करते हैं। एज ए इनवॉइस मोड क्या होता है फ्रेंड्स? tally Prime में एज ए इनवॉइस मोड के अंदर जब भी कोई आइटम परचेज करते हैं तो वहां पे आइटम का नाम, क्वांटिटी, रेट, टोटल अमाउंट और पार्टी का नाम, इन सब की एंट्री करनी पड़ती है। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो के अंदर इन सभी के बारे में बताने वाला हूं। ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इस वीडियो का अंत तक जरूर देखें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ साथ बेल आइकन बटन पर क्लिक कर दें, ताकि मैं आपके लिए tally Prime से रिलेटेड कोई भी वीडियो अपलोड करूं आपको उसकी जानकारी सबसे पहले मिल सके। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज का टॉपिक है।
तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको tally Prime ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको एक नई कंपनी क्रिएट करनी है। तो कंपनी क्रिएट करने के लिए कीबोर्ड से प्रेस करना है F3 और यहाँ पे आपको जाना है क्रिएट कंपनी में। यहाँ पर पहला ऑप्शन है कंपनी का नाम है, तो यहाँ पर टाइप कर दिया मैंने राकेश इंडिया प्राइवेट लिमिटेड। ये देखिए फ्रेंड्स, इसके बाद इंटर करके यहाँ पे आपको टाइप करना है मेलिंग नेम, तो यहाँ पे मैं कंपनी का नाम देता हूँ। यहाँ पे एड्रेस टाइप करना है, मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया ओखला फेज टू और इंटर करके यहाँ पे स्टेट चूज करना है, तो मैंने यहाँ पे चूज कर लिया दिल्ली और यहाँ पे टाइप करना है पिन कोड, तो ये मैंने पिन कोड टाइप कर दिया। यहाँ पे देना टेलीफोन नंबर, तो मैंने यहाँ पे दे दिया टेलीफोन नंबर दिल्ली का। और इसके बाद यहाँ पे देना मोबाइल नंबर, तो यहाँ पे मैं अपना मोबाइल नंबर टाइप कर देता हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे देना फैक्स नंबर, जो कंपनी का फैक्स नंबर है, और यहाँ पे टाइप करना ईमेल आईडी, तो मैंने यहाँ पे कंपनी का ऑफिशियल ईमेल आईडी टाइप कर दिया। तो मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया info at the rate Rakesh India dot com और यहाँ पे कंपनी का वेबसाइट टाइप करना है, तो मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया W W W dot Rakesh India dot com. इसके बाद इंटर इंटर करके पेज को एक्सेप्ट करना है। जैसे ही एक्सेप्ट करेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा कंपनी क्रिएटेड सक्सेसफुली। यहाँ पे आपको अकाउंटिंग के अंदर दोनों फीचर को यस करना है, तो यहाँ पे पहले से यस है। इसके बाद यहाँ पे इन्वेंट्री में भी आपको यस करना है, क्योंकि इस वाले कंपनी के अंदर हम अकाउंटिंग और इन्वेंट्री दोनों में काम करेंगे। इसके बाद यहाँ पे दिया हुआ है जीएसटी का फीचर, इसके बारे में हम आगे की वीडियो में पढ़ेंगे जीएसटी क्या होता है, जीएसटी कितने टाइप का होता है और जीएसटी का यूज tally Prime में कैसे करते हैं। तो अभी मैं इस वाले फीचर को नो कर देता हूँ और इंटर करके यहाँ पे पेज को एक्सेप्ट करना है। tally Prime में हमने एक नई कंपनी बना लिया। कंपनी बनाने के बाद tally Prime में जब भी हम कंपनी क्रिएट करेंगे तो यहाँ पे कंपनी का नाम दिखा देगा फ्रेंड्स, आप यहाँ पे दे सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे गेटवे ऑफ टैली के अंदर ये जो क्रिएट का ऑप्शन है आपको यहाँ पे इंटर करना है और यहाँ पे आपको जाना है इन्वेंट्री मास्टर के अंदर Stock Group में और आपको यहाँ पे इंटर करना है। यहाँ पे आपको टाइप करना है क्लोथ है। इंटर करके यहाँ पे आपको अंडर में देना होता है कि ये जो ग्रुप है ये किसके अंडर में आता है। तो फ्रेंड्स जो हमने ग्रुप बनाया हुआ है अभी हमें ग्रुप के अंदर ग्रुप नहीं बनाना है, इसलिए यहाँ पे हम रखेंगे प्राइमरी और यहाँ पे इंटर करके पेज को एक्सेप्ट करना है। यहाँ पर एक ग्रुप और बनाना है इलेक्ट्रॉनिक्स का, तो अब यहाँ पे टाइप कर दिया मैंने इलेक्ट्रॉनिक्स, ये देखिए फ्रेंड्स। इसके बाद इंटर करके यहाँ पे आपको दिखाना पड़ता है कि ये जो इलेक्ट्रॉनिक्स है ये किसके अंडर में आता है। ये ग्रुप हमें किसी के अंडर में नहीं देना है, तो यहाँ पे आपको रखना है प्राइमरी और इसके बाद पेज को एक्सेप्ट करना है। तो यहाँ पे हमने दो ग्रुप बना लिया। ग्रुप बनाने के बाद एस्केप की प्रेस करके बैक आना है और यहाँ पे आपको जाना है Stock Category में, यहाँ पे टाइप करना है सीपीयू और यहाँ पे अंडर में आपको प्राइमरी रखना है और उसके बाद पेज को एक्सेप्ट करना है। एक कैटेगरी बना लिया हमने कॉटन का और यहाँ पे इंटर करके आपको अंडर में प्राइमरी रखना है और पेज को एक्सेप्ट करना है। कैटेगरी बनाने के बाद एस्केप की प्रेस करके बैक आना है। यहाँ पे आपको Stock Item से पहले Unit क्रिएट करना है, तो यहाँ पे इंटर करके आपको यहाँ पे टाइप करना है पीसीएस। सिंबल में हम शॉर्ट में टाइप करते हैं और यहाँ पे दिया है फॉर्मल नेम है। फॉर्मल नेम में हम पीसीएस का फुल फॉर्म टाइप करते हैं, तो मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया पीसीएस और इंटर करके यहाँ पे नंबर और डेसिमल प्लेसेस में आपको यहाँ पे देना है जीरो और इसके बाद इंटर करके पेज को एक्सेप्ट करना है। एस्केप की प्रेस करके बैक आना है। यहाँ पे आपको जाना है Location में और इंटर करना है। यहाँ पे लिखा है फ्रेंड्स कि यहाँ पे पहले से कोई Location बना हो तो क्या उसमें कुछ चेंज करना है या आपको एक नया बनाना है। हमें यहाँ पे नया Location बनाना है तो यहाँ पे आपको क्रिएट न्यू पे इंटर करना है। जैसे यहाँ पे दे दिया मैंने दिल्ली और इंटर करके यहाँ पेज को एक्सेप्ट करना है। एक दे दिया मैंने यहाँ पे हरियाणा और इंटर करके यहाँ पे पेज को एक्सेप्ट कर दिया। देखिए फ्रेंड्स, इन्वेंट्री मास्टर के अंदर सबसे पहले आपको stock group, stock category, unit और Location बनाना होता है। उसके बाद आपको लास्ट में फिर आपको Stock Item बनाना है। तो अब हम चलते हैं Stock Item में और यहाँ पे मैंने इंटर कर दिया। यहाँ पे आपको टाइप करना है आइटम का नाम, तो मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया कंप्यूटर और यहाँ पे देना इसका अंडर। ये जो कंप्यूटर है किसके अंडर में आता है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स, अंडर का मतलब होता है ग्रुप है। तो जो हमने ग्रुप बनाया हुआ है उसका लिस्ट यहाँ पे आया हुआ है फ्रेंड्स। तो ये जो कंप्यूटर है किसके अंडर में आता है, क्लोथ में या इलेक्ट्रॉनिक्स में? तो ये आता है इलेक्ट्रॉनिक्स में, तो मैंने यहाँ पे चूज कर लिया इलेक्ट्रॉनिक्स से। और यहाँ पे Unit में आपको देना है पीसीएस और इंटर करके पेज को एक्सेप्ट करना है फ्रेंड्स। इसके बाद जैसे यहाँ पे बना दिया मैंने टी शर्ट, यहाँ पे आपको अंडर में देना है ग्रुप है। तो ये जो टी शर्ट है ये किसमें आएगा, क्लोथ में, क्योंकि ये कपड़ा है। तो मैं यहाँ पे चूज कर लिया क्लोथ है और यहाँ पे चूज कर लिया मैंने पीसेस और इंटर करके पेज को एक्सेप्ट करना है। तो फ्रेंड्स ये तो हमने बना लिया आइटम, तो आपको ये समझ में आ गया होगा इन्वेंट्री मास्टर के अंदर stock group, stock category, stock item, unit और Location कैसे क्रिएट करते हैं।
इसके बाद अब हमें बनाना है लेजर। तो लेजर बनाने के लिए आपको यहाँ पे जाना है लेजर में और यहाँ पे इंटर करना है। एक बार लिया मैंने कैपिटल अकाउंट और इंटर करके यहाँ पर आपको देना है अंडर। तो कैपिटल का अंडर होता है कैपिटल अकाउंट जो पहले से सिलेक्टेड है और इंटर करके आपको पेज को एक्सेप्ट करना है। एक बार आना है आपको परचेज अकाउंट, तो यहाँ मान लिया परचेज अकाउंट, इसका जो अंडर होता है परचेज अकाउंट और यहाँ पे पेज को एक्सेप्ट करना है। इसके बाद एक बार लिया मैंने सेल्स अकाउंट, इसका अंडर होता है सेल्स अकाउंट और यहाँ पे इंटर करके आपको पेज को एक्सेप्ट करना है। एक बार आते हैं सप्लायर, तो यहाँ पे लिया मैंने सप्लायर अकाउंट है और सप्लायर का जो अंडर होता है सन्ड्री क्रेडिटर है, तो यहाँ पे चूज कर लिया मैंने सन्ड्री क्रेडिटर और यहाँ पे इंटर करके पेज को यहाँ पे एक्सेप्ट कर दिया। एक बार लेता हूँ कस्टमर अकाउंट है, तो यहाँ पर लिया मैंने कस्टमर अकाउंट है, इसका जो अंडर होता है सन्ड्री डेटर है और यहाँ पे इंटर करके मैंने पेज को एक्सेप्ट कर दिया। देखिए फ्रेंड्स, लेजर बनाते समय यहाँ पे जितनी भी डिटेल्स है इन सभी का यूज कैसे करते हैं तो मैंने आपको पहले की वीडियो में बता रखा है, इसीलिए यहाँ पे सिर्फ लेजर का नाम और अंडर ग्रुप देने के बाद आपको पेज को एक्सेप्ट करना है। अगर आपको यहाँ पे डिटेल फिल करना है तो आप यहाँ पे कर सकते हैं। लेजर बनाने के बाद एज ए इनवॉइस में एंट्री करने के लिए कीबोर्ड से प्रेस करना है एस्केप की और ये आपको यहाँ पे जाना है गेट ऑफ टैली के अंदर। ये देखिए फ्रेंड्स, ये पेज हमारा गेट ऑफ टैली का और यहाँ पे आपको जाना है वाउचर पे और यहाँ पे इंटर करना है। जो अभी हमने इन्वेंट्री मास्टर के अंदर आइटम बनाया था फ्रेंड्स, उसे यहाँ पे परचेज सेल करना है। यहाँ पर कोई भी आइटम परचेज सेल करने से पहले या फिर कोई भी एंट्री करने से पहले सबसे पहले एंट्री करते हैं हम कैपिटल की, यानी कंपनी में पैसा लेके आते हैं। तो कैपिटल की एंट्री होती है रिसीव वाउचर में। तो मैंने यहाँ पे कीबोर्ड से प्रेस कर दिया एफ सिक्स। यहाँ पे पहला ऑप्शन है सी आर का, तो यहाँ पे चूज कर लिया मैंने कैपिटल और यहाँ पे टाइप कर दिया मैंने फाइव लाख है, ये देखिए। और इसके बाद इंटर करके डी आर में आपको चूज करना है कैश, यहाँ पे आपको टाइप करना है नरेशन और नरेशन टाइप करने के बाद पेज को एक्सेप्ट करना है। अगर फ्रेंड्स हम कैपिटल की एंट्री नहीं भी करते हैं तो उससे कोई दिक्कत नहीं है। मैंने आपको सिर्फ यहाँ पे दिखाया है फ्रेंड्स कि कोई भी आइटम परचेज सेल करने से पहले सबसे पहले एंट्री हम करते हैं कैपिटल की। यहाँ पर कोई भी आइटम परचेज करने के लिए हमें यहाँ पे जाना है परचेज वाउचर में, उसके लिए कीबोर्ड से प्रेस करना है एफ नाइन। यहाँ पर सबसे पहला ऑप्शन दिया हुआ है सप्लाई इनवॉइस नंबर, आपको यहाँ पर टाइप करना है बिल नंबर। जिस सप्लायर से हम आइटम परचेज करते हैं तो जो भी वो बिल देता है फ्रेंड्स उसका बिल नंबर यहाँ पर टाइप करना पड़ता है। जैसे मैंने यहाँ पर टाइप कर दिया A X triple zero one, उसके बाद इंटर करके यहाँ पे आपको डेट टाइप करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको देना है पार्टी का नाम है, तो यहाँ पे हम परचेज कर रहे हैं फ्रेंड्स, तो मैंने यहाँ पे चूज कर लिया सप्लायर। यहाँ पे दिया receipt note, receipt document number, dispatch through, इन सभी का यूज कैसे करते हैं इसके बारे में आपको आगे की वीडियो में बताऊंगा फ्रेंड्स। तो यहाँ पे इंटर इंटर करके आपको आगे जाना है और यहाँ पे आपसे पूछेगा सप्लायर डिटेल्स। यहाँ पे आपको सप्लायर का एड्रेस टाइप करना पड़ता है, तो टाइप करने के बाद इंटर करना है और यहाँ पे आपको देना है परचेज लेजर। तो यहाँ पे मैंने बना रखा है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे चूज कर लिया मैंने परचेज अकाउंट है यहाँ पे लिखा हुआ है नेम ऑफ आइटम, कौन सा आइटम परचेज करना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे कहीं भी आइटम का लिस्ट नहीं आया हुआ है। तो आइटम का लिस्ट लाने के लिए कीबोर्ड से प्रेस करना है स्पेस की। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे आइटम का लिस्ट आ चुका है। तो यहाँ पे हमें परचेज करना है कंप्यूटर, तो यहाँ पे चूज कर लिया मैंने कंप्यूटर। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे पूछा Location, यहाँ भी कहीं भी Location नहीं है फ्रेंड्स। तो Location की लिस्ट लाने के लिए कीबोर्ड से प्रेस करना स्पेस की और यहाँ पे चूज कर लिया मैंने जैसे दिल्ली। यहाँ पे देना है क्वांटिटी, तो मैंने यहाँ पे टू टाइप कर दिया। यहाँ पे देना एक कंप्यूटर रेट कितना है, तो यहाँ पे टाइप कर दिया मैंने ट्वेल्व थाउजेंड। और जैसे मैं इंटर करूँगा फ्रेंड्स, दो कंप्यूटर का अमाउंट हो गया चौबीस हज़ार रुपये। इसके बाद आपको इंटर करके नीचे आना है और यहाँ पे इंटर करके आपको यहाँ पे चूज करना है एंड ऑफ लिस्ट और इंटर करके आपको यहाँ पे चूज करना है न्यू रेफरेंस और इंटर इंटर करके आपको यहाँ पे नीचे आना है। यहाँ पे टाइप करना है नरेशन, नरेशन टाइप करने के बाद और पेज को एक्सेप्ट करना है। तो इस तरीके से हम आइटम परचेज करते हैं फ्रेंड्स। हमने एक और आइटम बनाया था टी शर्ट, तो अब मैं आपको टी शर्ट परचेज करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पर टाइप कर दिया मैंने A X triple zero two supply invoice number में, तो ये हमारा हो गया बिल नंबर। यहाँ पे डेट टाइप करना है, इसके बाद पार्टी नेम, तो यहाँ पे चूज कर लिया मैंने सप्लायर और इंटर इंटर करके आपको नीचे आना है और इस तरीके से, और यहाँ पे देना है परचेज लेजर, तो यहाँ पे चूज कर लिया purchase ledger. Name of item select करने के लिए कीबोर्ड से प्रेस करना है स्पेस की और यहाँ पे इस बार ले लिया मैंने टी शर्ट। यहाँ पे चूज करना Location, तो इस बार ले लिया मैंने यहाँ पे हरियाणा। यहाँ पे टाइप करना है क्वान्टिटी, तो मैंने यहाँ पे दे दिया मैंने दस पीसेस। रेट वाले कॉलम में एक टी शर्ट का रेट टाइप करना है, तो यहाँ पे टाइप कर दिया मैंने टू फिफ्टी और इंटर करके यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रेंड्स दस पीसेस का हो गया ट्वेंटी फाइव हंड्रेड और इंटर करके आपको नीचे आना है और यहाँ पे आपको चूज करना है एंड ऑफ लिस्ट और इंटर करके यहाँ भी आपको चूज करना है न्यू रेफरेंस और इंटर इंटर करके आप नीचे आना है। यहाँ पे आपको टाइप करना है नरेशन और नरेशन टाइप करने के बाद पेज को एक्सेप्ट करना है। तो इस तरीके से हम tally Prime के अंदर आइटम परचेज करते हैं। सेल करने के लिए आपको जाना है सेल्स वाउचर में, उसके लिए कीबोर्ड से प्रेस करना है एफ एट। सबसे पहले चूज करना है पार्टी नेम, तो यहाँ पर चूज कर लिया मैंने कस्टमर और इंटर इंटर करके आपको नीचे आना है और इसके बाद भी यहाँ पे आपको नीचे आना है। यहाँ पे आपको देना है सेल्स लेजर, तो यहाँ पे पहले से बना रखा है हमने। मान लीजिए फ्रेंड्स अगर लेजर नहीं बना होगा तो आपको यहाँ पे लेजर बनाने के लिए आप यहाँ पे शॉर्टकट की यूज कर सकते हैं अल्ट सी। मैं आपको दिखाता हूँ फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे अल्ट सी प्रेस कर दिया तो आप यहाँ पे देख सकते हैं लेजर का पेज आ चुका है। तो यहाँ पे मैंने पहले से लेजर बना रखा है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे चूज कर लिया मैंने सेल्स अकाउंट है। यहाँ पे आपको आइटम सेलेक्ट करना है, तो आइटम की लिस्ट लाने के लिए स्पेस की प्रेस करना है। यहाँ पे चूज कर लिया मैंने कंप्यूटर और यहाँ पे आपको दिखाएगा फ्रेंड्स हमारी कंपनी में कितना पीस है, तो दो पीस है। तो यहाँ पे मैंने कंप्यूटर सेलेक्ट कर लिया और यहाँ पे Location चूज करना है, तो स्पेस की प्रेस करके और यहाँ पे चूज कर लिया मैंने दिल्ली। और आप यहाँ पे देख सकते हैं ये जो हमारा आइटम है कौन से गोडाउन में है, तो दिल्ली में है। इसके सामने यहाँ पे दिया हुआ है क्वांटिटी, तो यहाँ पे चूज कर लिया दिल्ली। यहाँ पे टाइप करना है क्वांटिटी, तो मैंने एक पीस सेल कर दिया। और यहाँ पे रेट टाइप करना है। मान लीजिए फ्रेंड्स हमें परचेज का रेट नहीं पता है, तो उसे देखने के लिए कीबोर्ड से प्रेस करना है अल्ट एस।
आप यहाँ पे देख सकते हैं हमने जो कंप्यूटर परचेज किया हुआ है उसका ग्रुप क्या है, कितना पीस हमने परचेज किया था, एक पीस का रेट कितना है, तो सब यहाँ पे दिया हुआ है। ये देखिए यहाँ पे एक पीस का रेट है बारह हज़ार रुपये। तो फ्रेंड्स इसको हम सेल कर देते हैं पंद्रह हज़ार रुपये में। तो यहाँ पे टाइप कर दिया मैंने फिफ्टीन थाउजेंड और इंटर करके आपको फिर नीचे आना है जिस तरीके से मैंने परचेज में किया था। और यहाँ पे आपको चूज करना है एंड ऑफ लिस्ट और इंटर करके यहाँ भी आपको चूज करना है न्यू रेफरेंस और वैसे ही आपको इंटर इंटर करके आपको नीचे आना है, यहाँ पर नरेशन टाइप करके और पेज को एक्सेप्ट करना है। इस बार सेल करते हैं टी शर्ट है, तो यहाँ पर चूज कर लिया मैंने पार्टी नेम में कस्टमर है और इंटर करके मैं नीचे आ गया। ये देखिए नीचे आने के बाद यहाँ पर चूज करना सेल्स लेजर है, तो यहाँ पर चूज कर लिया सेल्स अकाउंट है, यहाँ पे आइटम है तो स्पेस की प्रेस करके यहाँ पे ले लिया मैंने टी शर्ट है। और यहाँ पे Location तो मैंने यहाँ पे दे दिया जैसे ये है हरियाणा में, आप यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स यहाँ पे हरियाणा के सामने दस क्वांटिटी यहाँ पे दिखा रहा है, क्योंकि हमने परचेज करते समय Location हमने चूज किया था हरियाणा, तो यहाँ भी आपको चूज करना है हरियाणा जहाँ पे हमारा गोडाउन है। यहाँ पर टाइप करना है क्वांटिटी, जितना पीस आपको सेल करना है, तो मैं यहाँ पे टाइप कर दिया सेवन पीस और यहाँ पर रेट टाइप करना है। मान लीजिए फ्रेंड्स हमें रेट पता नहीं है कि हमने कितने का परचेज किया था, तो उसके लिए आपको यहाँ पर कीबोर्ड से प्रेस करना है अल्ट एस, तो यहाँ पे आपको दिखा देगा एक पीस का रेट कितना है। तो यहाँ पे हमने परचेज किया था टू फिफ्टी में, तो यहाँ पे स्केप की प्रेस करके बैक आना है और यहाँ पे आपको टाइप करना है रेट। तो मैंने इसे सेल कर दिया थ्री फिफ्टी में और इंटर करके आपको नीचे आना है। यहाँ पे आपको चूज करना न्यू रेफरेंस है और इंटर करके आप नीचे आना है और यहाँ पे नरेशन टाइप करके पेज को एक्सेप्ट करना है। अब मान लीजिए फ्रेंड्स जिस सप्लायर से हमने परचेज किया है उससे हमें पेमेंट करना है और जिस कस्टमर को हमने सेल किया है उससे हमें पैसा रिसीव करना है। तो पेमेंट करने के लिए कीबोर्ड से प्रेस करना है एफ फाइव पे। यहाँ पे पहला ऑप्शन है डी आर है, तो आपको यहाँ पे चूज करना है किस पार्टी को पेमेंट करना है। तो यहाँ पे चूज कर लिया मैंने सप्लायर और जैसे ही आप इंटर करेंगे फ्रेंड्स तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इस वाले सप्लायर को हमें कितना पैसा पे करना है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है छब्बीस हज़ार पाँच सौ रुपये। मान लीजिए हमें यहाँ पे देना है इसे बीस हज़ार रुपये, तो यहाँ पर टाइप कर दिया मैंने ट्वेंटी थाउजेंड और इंटर करने के बाद आपको यहाँ पे चूज करना है अगेंस्ट रेफरेंस। इस पर आप जैसे ही इंटर करेंगे फ्रेंड्स तो यहाँ पे पेंडिंग बिल दिखा देगा कि इस वाले सप्लायर से हमने कितनी बार परचेज किया है, इसीलिए इस वाले फीचर को हमें यूज करना पड़ता है। यहाँ पर इस वाले फीचर में हमेशा याद रखना फ्रेंड्स, जब हम परचेज करते हैं तो क्या चूज करते हैं, न्यू रेफरेंस है, और जब हम पेमेंट करते हैं तो यहाँ पर चूज करते हैं अगेंस्ट रेफरेंस। तो जैसे ही आप यहाँ पे इंटर करेंगे तो यहाँ पे हमें ये दिखा देता है किस बिल नंबर में कितना कितना पैसा हमें इसे देना है। यहाँ पे इसका पहला बिल चौबीस हज़ार रुपये का है, तो मैंने यहाँ पे इस पर इंटर कर दिया तो बीस हज़ार रुपये इसमें से माइनस हो जाएगा फ्रेंड्स। और इंटर करके आपको यहाँ पे सी आर में चूज करना है किस चीज़ से आपको पेमेंट करना है, तो मैं यहाँ पे चूज कर लिया कैश और इंटर करके यहाँ पे नरेशन टाइप करना है, इसके बाद पेज को एक्सेप्ट करना है। तो ये तो हमने पेमेंट कर दिया। अब मान लीजिए हमें कस्टमर से पैसा लेना है तो उसके लिए आपको जाना है रिसीव वाउचर में, तो मैंने कीबोर्ड से प्रेस कर दिया एफ सिक्स। यहाँ पर पहला ऑप्शन है सी आर का। सी आर में आपको कस्टमर का नाम सेलेक्ट करना है जिससे हमें पैसा लेना है। तो यहाँ पर चूज कर लिया मैंने कस्टमर है और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर इसका बैलेंस दिखा देगा। टोटल इससे लेना है हमें सत्रह हज़ार चार सौ पचास रुपये। मान लीजिए ये जो कस्टमर है ये हमें पे कर रहा है पंद्रह हज़ार रुपये, तो यहाँ पर टाइप कर दिया मैंने फिफ्टीन थाउजेंड, पंद्रह हज़ार रुपये। और उसके बाद इंटर करके यहाँ पर आपको चूज करना है अगेंस्ट रेफरेंस। जैसे ही आप इंटर करेंगे तो यहाँ पर इसका पेंडिंग बिल दिखा देगा फ्रेंड्स। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इसको हमने दो बार सेल किया है। पहला बिल है इसका पंद्रह हज़ार रुपये का और दूसरा बिल है इसका चौबीस सौ पचास रुपये का। तो फ्रेंड ये पे कर रहा है कितना, पंद्रह हज़ार रुपये। तो यहाँ पर हमने पहला बिल सेलेक्ट कर लिया और इंटर करके यहाँ पर इस तरीके से हम नीचे आ गए। और डी आर में आपको चूज करना है कि ये जो कस्टमर है ये हमें पेमेंट कैसे कर रहा है। तो मैंने यहाँ पर चूज कर लिया कैश है और इंटर करने के बाद यहाँ पे आपको टाइप करना नरेशन और इंटर करके पेज को एक्सेप्ट करना है। तो आपने देखा फ्रेंड्स tally Prime के अंदर इन्वेंट्री मास्टर में stock group, stock item, stock category, unit और Location कैसे क्रिएट करते हैं और एज ए इनवॉइस के अंदर कोई भी आइटम परचेज सेल कैसे करते हैं और परचेज सेल करने के बाद किसी भी सप्लायर को पेमेंट कैसे करते हैं और किसी भी कस्टमर से पैसा कैसे रिसीव करते हैं। आज के लिए इतना ही। इस वीडियो के अंदर कोई भी ऐसा ऑप्शन है जो आपको समझ में नहीं आता है आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। आपको ये वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक करना ना भूलें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ साथ बेल आइकन बटन पर क्लिक कर दें ताकि मैं आपके लिए tally Prime से रिलेटेड कोई भी वीडियो अपलोड करूँ आपको उसकी जानकारी सबसे पहले मिल सके। थैंक्स।